नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं Rantac MPS सिरप के बारे में। जैसे कि दोस्तों इसके उपयोग पेट में बहुत ज़्यादा गैस और एसिडिटी का मात्रा बढ़ जाने पर यूज़ किए जाते हैं। आइए अधिक विस्तार से जानते हैं कौन कौन सा कंडीशनों में आप इस Rantac MPS सिरप को उपयोग कर पाएंगे। अगर इसके ऊपर यूज़ किए गए इंग्रेडिएंट्स के बारे में बात करो दोस्तों, Magaldrate 400 mg and polydimethyl siloxane 20 mg पर 5 ml में यूज़ किए गए हैं। दोस्तों इसे जो कि है JB chemicals and pharmaceuticals limited company द्वारा मैन्युफैक्चरिंग किए जाते हैं। अगर इसके मार्केट प्राइस के बारे में बात करें दोस्तों, 200 ml की बॉटल पैकिंग में आपको देखने को मिल जाएंगे, जिसका M R P hundred and thirty rupees है। और दोस्तों ये जो कि है शुगर फ्री है, इसे डायबिटीज़ के पेशेंट भी उपयोग कर पाएंगे। आइए जान लेते हैं इसके Uses के बारे में, कौन कौन सा कंडीशन में इसके प्रयोग किए जाते हैं। जैसे कि दोस्तों ये एक एंटासिड एंटी फ्लैटुलेंट सिरप है, इसके उपयोग पेट में बहुत ज़्यादा गैस और एसिडिटी का मात्रा बढ़ जाने पर यूज़ किए जाते हैं। इसके अलावा भी आहार नाल में या फिर पेट में जलन होना, पेप्टिक अल्सर, खट्टी डकारें आना, पेट फूलना, इन कंडीशनों में भी आप इस Rantac MPS सिरप को यूज़ कर पाएंगे। अगर इसके डोसेज के बारे में बात करें तो दोस्तों एक एडल्ट व्यक्ति सुबह 10 ml तथा शाम 10 ml दिन में दो बार ले पाएंगे। आइए जान लेते हैं साइड इफेक्ट के बारे में, क्या क्या इसके साइड इफेक्ट हो सकते हैं। तो दोस्तों इसका ज़्यादा साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन किसी किसी व्यक्ति को देखने को मिल जाती है, जैसे डायरिया होना, कॉन्स्टिपेशन, एब्डोमिनल पेन। यदि इनमें से किसी भी प्रकार साइड इफेक्ट आपको इस Rantac MPS सिरप को लेने के बाद देखने को मिलती है, इस सिरप को आप लेना तुरंत बंद कर दें और आपके नज़दीक किसी डॉक्टर से परामर्श करें। उम्मीद करता हूं आपको Rantac MPS सिरप के बारे में संपूर्ण जानकारी मिल गई होगी। आपके साथ मिलते हैं नेक्स्ट में और एक न्यू मेडिसिन से रिलेटेड वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.